नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे YouTube channel में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे nagar nigam bharti के बारे में। जी हाँ दोस्तों, वैकेंसी के आपके बहुत ही जल्दी आवेदन स्टार्ट होने वाले ऑल इंडिया लेवल की वैकेंसी निकल चुकी है, जिसमें महिला और पुरुष दोनों ही आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों आवेदन का पूरा प्रोसेस आपको बताने वाले, कैसे आपको आवेदन करना पड़ेगा ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक जरूर देखेगा। अब बिना किसी देरी के करते हैं दोस्तों वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों वैकेंसी के बारे में पूरी अपडेट आपको दे देता हूँ। छह हज़ार नौ सौ दो पदों पर आपके आवेदन मांगे जाएंगे, जिसमें कंप्यूटर ऑपरेटर के चौदह सौ बीस पद रहने वाले हैं। कलर की अगर बात करें तो पंद्रह सौ चौवन पद, पियोन के नौ सौ छियानवे, हेल्पर और सफाई वाला के ग्यारह सौ इक्यानवे पोस्ट है और कस्टमर हेल्पलाइन ऑपरेटर के सत्रह सौ इकतालीस पदों पर आपके ऑनलाइन आवेदन शुरू होने जा रहे हैं। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है लास्ट डेट से पहले पहले आवेदन जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया की तरफ से आपकी वैकेंसी निकाली जा रही है, जिसमें आपको आवेदन कैसे करना पड़ेगा इसके लिए आपको बता दूं कि ऑनलाइन आपको जाना पड़ेगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाए और जैसे आपके आवेदन स्टार्ट होंगे पूरा डिटेल में आपको मैं वीडियो भी आवेदन करके बताने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, जो आपकी वैकेंसी रहेगी उसके लिए आपको आवेदन करने के लिए वैलिड ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आपको यूज़ करना पड़ेगा। आगे बाकी की डिटेल भी देख लेते हैं, जैसे कि दोस्तों आपके यहाँ पे कैटेगरी वाइज पूरा डिटेल में अगर आप यहाँ पे वैलिड सर्टिफिकेट है तो ही आप यहाँ पे कैटेगरी चूज करिएगा, अदरवाइज आपको जनरल कैटेगरी से यहाँ पे सेलेक्ट करना पड़ेगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए बारहवीं पास रखा गया है। कस्टमर हेल्पलाइन ऑपरेटर के लिए भी यहाँ पे ट्वेल्थ पास होना जरूरी है। कलर के पोस्ट के लिए बात करें उसके लिए भी ट्वेल्थ पास, हेल्पर और सफाई वाला के लिए आठवीं पास और पियोन के लिए दसवीं पास मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है। दोस्तों इसके बाद में हम बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसेस की। जी हाँ दोस्तों, आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है। बेसिकली आपका यहाँ पे शॉर्टलिस्टिंग की जाएगी, जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट रहेंगे उसके बाद में आपका कुछ पोस्ट पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और इंटरव्यू भी कंडक्ट करवाया जाएगा। वैकेंसी आपकी दोस्तों परमानेंट रहने वाली है, गवर्नमेंट जॉब आपकी रहेगी। और एज लिमिट का क्राइटेरिया आपको बता दूं कि यहाँ पे मिनिमम अट्ठारह साल और मैक्सिमम चालीस साल का यहाँ पे क्राइटेरिया रखा गया है। इसके लिए एस सी एस टी को पाँच साल का, ओबीसी को तीन साल का और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए आपका यहाँ पे अलग अलग कैटेगरी वाइज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। एक्स सर्विसमैन को भी दोस्तों यहाँ पे मिनिमम पाँच साल का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। दोस्तों इसके बाद में हम बात करेंगे कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने पड़ेंगे। तो आपको बता दूं कि रिसेंट फोटोग्राफ, सिग्नेचर हिंदी और इंग्लिश के अंदर, आईडी प्रूफ, इसके अलावा दसवीं की मार्कशीट, बारहवीं की मार्कशीट और दसवीं और बारहवीं का सर्टिफिकेट आपको डेट ऑफ बर्थ प्रूफ के लिए अपलोड करना पड़ेगा। एप्लीकेशन फीस की अगर बात करें तो यूआर, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी कैंडिडेट को साढ़े चार सौ रुपये, वहीं एससी एसटी कैंडिडेट को ढाई सौ रुपये फीस के पेमेंट करने पड़ेंगे। फीस का पेमेंट दोस्तों आपको ऑनलाइन करना पड़ेगा। और अगर आपको यहाँ पे कॉल लेटर डाउनलोड करने तो दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना पड़ेगा। आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड डाल के आप यहाँ से कॉल लेटर डाउनलोड कर सकते हैं। इसलिए आपको बता रहा हूँ कि वैलिड मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस आपको डालना जरूरी है। दोस्तों बहुत ही जल्दी आपके इसी मंथ आवेदन स्टार्ट होने वाले हैं। जैसे ही आपके आवेदन स्टार्ट होंगे पूरा डिटेल में आवेदन करके बताऊंगा। नगर निगम की भर्ती रहने वाले ऑल इंडिया लेवल के परमानेंट जॉब आपकी रहेगी, जिसमें सैलरी पैकेज भी काफ़ी अच्छा प्रोवाइड करवाया जाएगा। मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आप मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।